हम लोग शुरू करते हैं method of preparation of aldehydes only. आपको सेम टॉपिक एनसीईआरटी में भी मिल जाएगा। इसके पहले method of preparation of both aldehydes and ketones topic है। इसके बाद हमारा ये टॉपिक है एनसीईआरटी में method of preparation of aldehydes only, और इसके बाद का टॉपिक है method of preparation of ketones only. तो हम लोग आज शुरू करेंगे method of preparation of aldehydes only, जिसमें सबसे पहला मेथड होने वाला है acyl chloride का यूज करके हम लोग aldehydes बनाएंगे। अभी तक हमने अल्कोहल का यूज करके aldehyde बनाया था और अल्कोहल का ही यूज करके हमने कीटोन बनाया था। अल्कोहल का हमने वन डिग्री अल्कोहल का ऑक्सीडेशन करवा के aldehyde बनवाया था और टू डिग्री का अल्कोहल का ऑक्सीडेशन करवा के हमने कीटोन बनाया था। याद रहे यहाँ पे हमें वो नॉलेज का थोड़ा सा रेफरेंस लेना होगा, इसलिए मैंने ये बताया आपको। चलिए शुरू करते हैं हम लोग। आ, देखते हैं acid chlorides, acid chloride can be converted into aldehyde by catalytic hydrogenation in the presence of palladium catalyst supported over barium sulfate. यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, एक acyl chloride लेंगे, उस acyl chloride को हमें aldehyde में कन्वर्ट करने के लिए कैटालाइटिक हाइड्रोजनेशन करना होगा। अच्छा, हाइड्रोजनेशन का मतलब हाइड्रोजन का एडिशन, और हाइड्रोजन का एडिशन का मतलब कहीं ना कहीं reduction, यानी कि यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, acyl chloride का reduction करवा रहे हैं। किसके प्रेजेंस में, हमने palladium catalyst लिया हुआ है और उसको हम लोग barium sulfate के साथ यूज करेंगे, है ना। अभी यहीं तक रहने देते हैं बिकॉज आगे हमें देखो इस कैटालाइटिक मिक्सचर को पॉइजन करना है और कुछ कुछ होगा। तो पहले हम लोग इतना समझ लेते हैं कि एक हम लोग क्या करेंगे, आ, एक हम लोग लेते हैं acyl chloride. अच्छा, acyl chloride का एग्जाम्पल नहीं, फिलहाल मैं एक स्टैंडर्ड फॉर्म लिख दे रहा हूँ। जैसे मेरे पास acyl chloride के फॉर्म पे ये आर होगा, आ, कार्बन होगा, डबल बॉन्ड ओ होगा और यहाँ पे एल होगा। ये मेरा acyl chloride हो गया। इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं ना, इसका हाइड्रोजनेशन कर रहे हैं। अच्छा, एक टर्म आता है ना डीहाइड्रोजनेशन। डीहाइड्रोजनेशन का मतलब हाइड्रोजन का एक्सट्रैक्शन, और सिर्फ हाइड्रोजनेशन लिखा हुआ है यानी कि हाइड्रोजन का एडिशन। तो चलो हाइड्रोजन का कर दिया हमने एडिशन, और एडिशन करने के लिए आ, क्या क्या हमें चाहिए, in the presence of palladium catalyst supported over barium sulphate, यानी कि मुझे palladium चाहिए, palladium के साथ मुझे barium sulfate चाहिए। अच्छा, इसका यूज करना है हमें, और चूंकि हाइड्रोजनेशन कर रहे हैं हम लोग यानी कि reduction कर रहे हैं, तो मुझे क्या मिलेगा, मुझे aldehyde मिलेगा। तो aldehyde के लिए हम लोग कुछ नहीं करेंगे, आर लिख देंगे, यहाँ सी लिख देंगे, यहाँ डबल बॉन्ड ओ लिख देंगे और यहाँ तो मुझे aldehyde मिल गया और साथ में मुझे मिलेगा एच सी एल। ये बहुत अच्छा था। चलो एक एग्जाम्पल भी देख लो, उसके बाद फिर हम लोग और इस पे बात करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे मान लिया जाए मेरे पास है सी एच।
H three C double bond O और इधर हमारा सी, हमने इसको हाइड्रोजन का इस पे एडिशन करवाया, इसके लिए हमने लिया palladium, इसके लिए हमने लिया P S O four palladium के साथ और reduction करवा दिया। reduction करवा के मुझे क्या मिलेगा, मुझे मिलेगा ये रहा सी एच थ्री, ये रहा सी, ये रहा डबल बॉन्ड ओ और यहाँ आ जाएगा मेरा एक। अच्छा सी एल आएगा क्या, ये भी सोच लो भैया, ये जो एच सी एल हम लोग लिख रहे हैं कहाँ से आ रहा है, यही सी एल हट जा रहा है ना, ये सी एल हट रहा है तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे नहीं, आ रहा हूँ। अब आप सोचिए मुझे यहाँ पर क्या बनाना है, aldehyde बनाना, तो ये हमारा सी एच थ्री हो गया, यहाँ पर एक हाइड्रोजन लगा देंगे और साथ में जो एच सी एल था उसको यहाँ लिख देंगे। ये हमारा क्या मिल गया, ये फिर से मुझे एक aldehyde गया है ना। एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं, मेरे पास है सी डबल बॉन्ड ओ और इधर है हमारे पास सी एल और नीचे है मेरे पास एक बेंजीन का रिंग, और इसको क्या करेंगे, इसको फिर से आप हाइड्रोजनेशन करवाएंगे और इसके लिए palladium लेंगे supported over B A S O four barium sulphate. क्या होगा इसमें, ये जो था सी, ये double bond O as it is रहेगा, यहाँ से क्लोरीन हट जा रहा है, हाइड्रोजन लगा देंगे और ये मेरा बेंजीन का रिंग एज इट इज हमने लिख दिया। ये भी मेरा एक aldehyde बन गया। हर केस में मुझे aldehyde प्लस एच सी एल मिल रहा है। तो ये कहानी तो खैर कुछ नहीं था, समझ में आ गया था। लेकिन जो मेन मुद्दा है यहाँ पे समझने का वो ये है, the catalytic mixture is poisoned by the addition of small amount of sulphur और क्विनोलिन। सल्फर या क्विनोलिन का भी एग्जाम मिक्सचर या इन दोनों में से किसी एक को हमें हर केस में लिखना है। तो क्विनोलिन के लिए चलो मैं क्यू लिख देता हूं और सल्फर के लिए एस लिख देता हूं। क्विनोलिन या सल्फर आपको हर केस पे लगाना है। क्विनोलिन लगा दिया या सल्फर, जिसको यूज करना है कर लेना, क्विनोलिन या सल्फर लगा दिया, हर केस में आपको ये यूज करना है। अच्छा, ये क्विनोलिन और इस सल्फर का यूज क्या है, तो ये क्या कर रहा है, ये पॉइजनिंग कर रहा है। हमारा जो catalyst का मिक्सचर है palladium और B S O four, इस मिक्सचर को ये पॉइजन कर रहा है। अच्छा, पॉइजनिंग करने से हमें क्या मिलेगा, तो ये यहाँ आते हैं function of poisoning the catalyst. Normally aldehydes are further reduced to primary alcohol. मैंने आपको बताया था कि हमने aldehyde को बनाने के लिए वन डिग्री का alcohol लिया, याद रहे ये जो मैं बता रहा हूँ वन डिग्री के alcohol से aldehyde बनाना, ये आपको एनसीईआरटी के टॉपिक में मिलेगा, जिसमें फर्स्ट टॉपिक है method of preparation of both aldehydes and ketone, जिसमें पहला alcohol वाला है, वहां से मैं उठा रहा हूँ। वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, मैंने इसके लिए एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है। वन डिग्री के alcohol का ऑक्सीडेशन करवाते हैं तो मुझे aldehyde मिलता है। अच्छा, आप सोचिए अगर aldehyde का reduction करवा देंगे।
तो मुझे वन डिग्री का अल्कोहल वापस मिल जाएगा। अब आप सोचिए कि हमने एक कंटेनर लिया, कंटेनर में acyl chloride डाल दिया, हाइड्रोजन हाइड्रोजन ऐड कर दिया palladium और BaSO4 के प्रेजेंस में। तो मैंने क्या करवाया, acyl chloride का reduction करवा के aldehyde हमें फाइनली मिल गया। अब आप सोचिए इस aldehyde का अगर फर्दर reduction हो जाए तो फिर से मुझे वन डिग्री का alcohol मिल जाएगा। तो अगर मुझे सिर्फ और सिर्फ aldehyde चाहिए, मुझे यहाँ पर फाइनल प्रोडक्ट में alcohol नहीं चाहिए, तो हमें इस प्रोसेस को यहीं रोक देना होगा। aldehyde बनने तक हो गया और काम खत्म, रोक दो। इस काम को यहीं तक रोकने के लिए, इस एक्सपेरिमेंट को यहीं तक रोकने के लिए हम लोगों ने जो catalyst डाला उसमें क्या करेंगे, उसमें क्विनोलिन या सल्फर ऐड कर देंगे जो पॉइजन कर देगा उस मिक्सचर को, यानी कि डीएक्टिवेट कर देगा। यहाँ देखेंगे the catalytic mixture is poison, bracket में लिखा हुआ है deactivated by the addition of sulphur और quinoline. This controls the reaction to aldehyde. इससे क्या होगा कि हमारा जो reaction है वो aldehyde तक ही आके रुक जाएगा, फिर aldehyde का फर्दर reduction होके वन डिग्री का alcohol नहीं बनेगा, है ना। देखते हैं, ये छोटा सा पॉइंट है, formaldehyde can not be prepared by this method because इसका जो करस्पॉन्डिंग acyl chloride होगा वो रूम टेम्परेचर पे बहुत ही अनस्टेबल होता है, और ये सारा का सारा जो भी हम लोग reaction कर रहे हैं ये रूम टेम्परेचर। तो इस तरह से हमने method of preparation of aldehydes only from acyl chloride अपना खत्म कर लिया।